हेलो दोस्तों नमस्कार HRVPO आपके अपने यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है अगर चैनल पर आप नए है तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा कर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको आसानी से मिल सके धन्यवाद आज आप इस वीडियो में देखेंगे वैं जानेंगे जिला सोनिपत के गड़ी सराय नामदार खां गाओं के बारे में यह गाओं का सरकारी स्कूल है गड़ी सराय नामदार खां गाओं भारत के राज्य हरियाना जिला सोनिपत की तैसिल गोहाना का एक गाओं है यह गाओं गोहाना सहर का निकट्टम गाओं है गाओं की में सड़क मारग पर गाओं का गोरावपट बना हुआ है साथ ही इसके गाओं का विकासपट बना हुआ है यह गाओं राज्य हरियाना की पावन धर्ती पर बसा हुआ है यह गाओं लग बग एक अजार वर्स पूरव एक पठान जिसका नाम सराइखा था के नाम पर रखा गया था इस गाओं में 36 बिरादरी के लोग रहते हैं वे आपसी भाईचारे से रहते हैं यह गाओं का गराम सचीवाल्य है गाओं में अधिकतर सेनी जाती के लोग रहते हैं गाओं में हनुमान मंदिर बाबा पूरे खा वै लक्षमी नारायन मंदिर हैं जिन में गाओं के लोगों की बहुती आस्ता है सन दोजार ग्यारा की जनगन्ना के नूसार गाओं की जनसंख्या लगबग अठाणवे सो है काओं के लोगों की स्तानिय भाषा हिंदी वै हरियानवी है गाओं का डाक परधान कारियल्य गोहाना है यहां का पिन कोड एक सो इकतिस तिन सो एक है गाओं के अंदर पराचीन सिव मंदीर बना हुआ है यह मंदीर भगवान शिवशंकर को समर्पित है मंदीर के अंदर भगवान शिवशंकर का सिवलिंग स्तापित है जिला, पानिपत, सोनिपत, रोतक, जीन, गड़ी सराए, नामदार खाकाओं के नजदीकी जिले है तैसिल, गोहाना, गनोर, खर्खोदा, सपीदो, इसराना, गाओं की नजदीकी तैसिल है सन दोजार उननिस के आकडो के नूसार, गड़ी सराए, नामदार खा, गाओं एक, गराम पंचायत है गोहाना, सभी परमुक, आर्थिक, गतिवीदियों के लिए, गाओं का निकटतम सहर है यह गाओं बहुती सुन्दर्वे बड़ा गाओं है गाओं के अंदर भगवान हनुमान जी का मंदिर बना हुआ है मंदिर के अंदर हनुमान जी की परतिम्हा स्ताप्पित है साथ ही अन्य देवी देवताओं की परतिम्हा बनी वी है यह गाओं गोहाना से सोनिपत्वे पानिपत जाने वाले मारक पर बसा हुआ है गाओं में सभी तरह की स्वीधाएं उपलब्द हैं गाओं में सरकारी स्कूल स्वास्ते के इंदर पशु हस्पताल आदी बने हुए हैं आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताना आपके गाओं का क्या नाम है और आप किस गाओं की वीडियो देखना चाहते हैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगी गडी सराय नामदार खांगाओं की वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद आपका धन्यवाद